जब कोई विद्यार्थी किसी सब्जेक्ट को आज एक किताब से पढ़ रहा है, कल दूसरी से, फिर तीसरी से, तो शिक्षक कहता है कि फोकस करो एक किताब पर, दिशाहीन मत बनो, यह आपके लिए घातक हो सकता है। दोस्तों, आज हम शिक्षक और विद्यार्थी की बात इस संदर्भ में नहीं कर रहे, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे ही दिशाहीन मुख्यमंत्री की जिनके पास कोई दिशा नहीं है वर्तमान समय में किसी भी चीज से लड़ने के लिए, चाहे वो कोरोना की स्थिति हो, चाहे वो रोजगार की स्थिति हो, शिक्षकों की स्थिति हो, या फिर पेड़ की स्थिति हो जो ऑक्सीजन देते हैं। जी हाँ, उदाहरण ऐसे ही हमारे सामने आ रहे हैं जिससे हमें ये कहने पर मजबूर होना पड़ रहा है कि वो उस राज्य के एक दिशाहीन मुख्यमंत्री हैं और वो जनता एक दिशाहीन मुख्यमंत्री के साये में जी रही है। कौन सा है वो राज्य और कौन से हैं वो मुख्यमंत्री, बताते हैं आपको इस video में। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं Saral Talk. सभी से एक ही अपील है कि इस आवाज को सब्सक्राइब कीजिए और इसे हर जगह शेयर कीजिए। दोस्तों, वो मुख्यमंत्री हैं मध्य प्रदेश के शिवराज सिंह चौहान। सबसे पहला उदाहरण लेते हैं चयनित शिक्षकों का। तीन से चार साल से इंतजार कर रहे हैं, मंत्री हैं, इतने दिशाहीन हो गए हैं कि इनको नियुक्ति नहीं दिलवा पा रहे हैं। बहाना कभी कोरोना, कभी लॉकडाउन, कभी कुछ। मुख्यमंत्री जी, अगर आप इतने संवेदनशील हैं तो क्या इन शिक्षकों की स्थिति को नहीं समझ रहे आप? क्या ये शिक्षक गरीबी रेखा के नीचे फ्री में राशन लेने वाले हैं क्या कि इनको राशन मिल रहा है? या किन स्थिति से अपने परिवार का खर्चा चला रहे हैं, इसका अंदाजा शायद आपको नहीं होगा और आपके स्कूल शिक्षा मंत्री inder singh parmar को भी नहीं होगा। अगर होता तो इनको अब तक नियुक्ति दे देते। इसके लिए आपको ट्विटर पर माफी मांगनी चाहिए inder singh parmar जी को भी और आपको भी, क्योंकि आपने ये कोई महान कार्य नहीं किया है। इससे कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश की स्थिति शिक्षा के क्षेत्र में दयनीय हो रही है, यह आपको समझना चाहिए। सिर्फ ट्विटर पर मेरा भारत महान लिख देने से और बड़ी-बड़ी बातें से MP महान नहीं हो जाएगा। आपको एक कार्य करना पड़ेगा और जनता को दिखाना पड़ेगा। दूसरा उदाहरण लेते हैं दोस्तों MP Police के अभ्यर्थियों का। इनके ये जो है परीक्षा के लिए कई समय से इंतजार कर रहे हैं, परीक्षा अभी तक हो नहीं पाई है। इनको डेट्स मिलती रहती है, बार-बार एक नई तारीख नई तारीख मिलती रहती है और ये तारीख तारीख खेलते रहते हैं। व्यापम और विद्यार्थी आपस में तारीख तारीख खेलते हैं। व्यापम के अधिकारी का बच्चा ऐस कर रहा होगा एसी के कमरे में बैठ करके, लेकिन ये विद्यार्थी किस दौर से गुजर रहे हैं शायद इसका दर्द यही समझ सकते हैं। अगर peb के अधिकारी या मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ये दर्द समझ रहे होते तो शायद इनकी परीक्षा अब तक हो जाती, लेकिन MP की सरकार अपने निकम्मेपन को कोरोना से छिपा लेना चाहती है, लेकिन देश के सामने ऐसा उदाहरण प्रस्तुत नहीं कर पा रही कि इस स्थिति में भी पूरी सुरक्षा के साथ परीक्षाओं को करवा पाए, और ऐसी उनकी मंशा भी नजर नहीं आ रही है। तीसरा उदाहरण दोस्तों हम लिए लेते हैं ऑक्सीजन का। आपने ऑक्सीजन का वो दौर देखा जो वर्तमान समय में अभी चल रहा है, कहीं ना कहीं पहले से कम हुआ है, लेकिन लोग ऑक्सीजन के लिए तड़प रहे थे। हमारे मुख्यमंत्री जी पेड़ लगा रहे हैं अपने जन्मदिन से, बार-बार संदेश भी दे रहे हैं ऑक्सीजन के लिए, लेकिन सोचिए ना, chhatarpur के जो बक्सवाहा के जंगल हैं वहां पर मुख्यमंत्री जी क्यों एक साफ निर्देश नहीं दे देते कि एक जंगल नहीं काटे जाएंगे?
क्या मुख्यमंत्री जी के लिए हीरे महत्वपूर्ण है या फिर वो जंगल या वो पेड़ महत्वपूर्ण है, उनको बताना चाहिए, या फिर ऑक्सीजन के लिए पेड़ लगाना ये ढोंग है, ये भी साफ बताना चाहिए। एक तरफ आप पेड़ लगा रहे हैं, दूसरी तरफ जंगल कट रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि वो कंपनी बाद में पेड़ लगाएगी। हमारा यहाँ पर एक सुझाव है, कंपनी पहले पेड़ लगा करके दे दे, उतने बड़े कर दे, फिर जंगल काट ले, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि ये देश जानता है कि यहाँ के कॉरपोरेट वर्ल्ड और नेता किस तरीके से बेशर्मपंथी को दिखाते हैं। जंगल कट जाएंगे, बाद में गायब हो जाएंगे, कोई विदेश भाग जाएगा, कोई लंदन भाग जाएगा, लेकिन पेड़ लगाने नहीं आएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को इस पर भी अपनी राय साफ तौर पर दे देनी चाहिए। देने से भारत महान नहीं बनेगा, काम करने से भारत महान बनेगा। इसके साथ ही साथ हम बात कर लें कोरोना योद्धाओं की, ये भी कोई ज्यादा खुशहाल नहीं है। ये देखिए दिशाहीन कैसे हैं मुख्यमंत्री जी। इनको तीन महीने के लिए नियुक्त किया, बाद में दो महीने बढ़ा दिए। इन्होंने भोपाल में आंदोलन किया कि हमें नियुक्त किया जाए। जब मध्य प्रदेश ऐसी दयनीय स्थिति में आ गया कोरोना की, तब फिर से इनको ज्वाइनिंग दी गई, दो तीन महीने की कहकर के इनको ज्वाइनिंग दे दी। यानी कि दिशाहीन इस मामले में है कि इनको पता ही नहीं है कि आगे क्या होना है। स्वास्थ्य की स्थिति पूरे मध्य प्रदेश ने झेली है, तब इनको ज्वाइनिंग मिली है। इनको फिर निकाल दिया जाएगा, फिर कोरोना की तीसरी लहर की ड्रामेपंथी आएगी और इनको ज्वाइन कराया जाएगा। तो ये दिशाहीन मुख्यमंत्री, इनको कुछ पता ही नहीं है कि इनको ज्वाइनिंग करवाना है या नहीं करवाना। प्रभुराम चौधरी पता नहीं किस बात के स्वास्थ्य मंत्री बने फिर रहे हैं। उन्हें बताना चाहिए, इन्हें ज्वाइनिंग देनी है तो दें, बाद में दो दो, दो तीन तीन महीने की ड्रामेबाजी शायद लोगों के साथ नाइंसाफी होगी, जो जो अपनी स्वास्थ्य स्थिति को लेकर के इस स्थिति में मध्य प्रदेश से गुजर रहे हैं। साफ तौर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को एक विजन तैयार करना होगा, वरना ये लहर बाद में आएगी तो क्या फिर से बंद कर दिया जाएगा मध्य प्रदेश को? क्या ब्लूप्रिंट है आपके पास कि अगर कोरोना की तीसरी लहर आई तो बिना बंद किए आप मध्य प्रदेश को बचा लेंगे, या फिर लॉकडाउन और धारा 144 कलेक्टर लगा करके वाहवाही लूटना पसंद करेंगे? ये तो कभी वाहवाही नहीं हुई, ये तो एक तरीके से अपनी कायरपंथी दिखाना हुई। कायरपंथी ही कहेंगे, जब आपने सब कुछ बंद कर दिया तो महान क्या हुआ? महान तो जब हुआ कि सब कुछ खुला रहा और आपने पूरे मध्य प्रदेश को उस काल से बचा लिया। क्या ऐसा ब्लूप्रिंट है आपके पास? नहीं है तो इस्तीफा दे दीजिए, ये मध्य प्रदेश के हित में होगा और साफ हृदय से स्वीकार कीजिए। मैं वादा कर सकता हूं मध्य प्रदेश की जनता के दिल में आप उतर जाएंगे। आप कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश को मैं संभाल नहीं पा रहा हूं, मेरी पार्टी में कोई अन्य नेता हो जो मध्य प्रदेश को संभाल सके तो संभाल ले, मैं इस्तीफा देना चाहता हूं। दोस्तों मेरे साथ इस video में फिलहाल इतना ही। पूरे video पर अपनी राय जरूर रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और video को हर जगह शेयर करें। अगले video में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।